नमस्कार साथियों, मैं अहमद जमाल अपने YouTube चैनल villagelife पे आप सभी लोगों का स्वागत और इस्तकबाल करता हूं। दोस्तों, आज मैं अपने चैनल के माध्यम से आशा फैसिलिटेटर और आशा वर्कर्स के बारे में बात करूंगा, कैसे उन्होंने अपने धरना प्रदर्शन और अपनी शक्ति प्रदर्शन कर शांतिपूर्ण तरीके से बिहार सरकार को आखिरकार झुका ही दिया और सरकार को कुछ मांगे पूरी करनी पड़ी। अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे वीडियो को अंत तक देखें और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करें ताकि अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुंच सके। प्रति माह 2500 रुपये का मानदेय जारी बयान में कहा गया है कि उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव हड़ताली कर्मचारियों के प्रतिनिधिमंडल को आश्वासन दिया है कि राज्य सरकार एनएचएम के अलावा आशा वर्कर्स का मानदेय बढ़ाकर 2500 रुपया करेगी। साथ ही राज्य सरकार कर्मचारियों की अन्य मांगों पर भी केंद्र से बातचीत करेगी। इस बढ़ोतरी से राज्य सरकार के खजाने पर प्रति वर्ष 180 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। लगभग एक लाख आशा कार्यकर्ताओं की हड़ताल खत्म। बिहार राज्य आशा कार्यकर्ता संघ के अध्यक्ष और भाकपा माले के नेता शशि यादव ने कहा है कि यह हमारे लिए बड़ी जीत है। सरकार हमारी प्रमुख मांगों को पूरा कर लिया है, जिसमें उनकी सेवाओं के लिए पारितोषिक के बजाय मानदेय शब्द के उपयोग की मांग भी शामिल है। आशा कार्यकर्ता स्वास्थ्य स्वयंसेवक है जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता और स्वास्थ्य के बारे में जागरूक पैदा करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। आशा कार्यकर्ता संघ के नेता राम बली प्रसाद और रण विजय कुमार सहित ने कहा है कि तमाम मांगों पर राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यकारी निदेशक संजय कुमार सिंह के साथ सकारात्मक वार्ता हुई। उन्होंने यह भी कहा है कि सरकार ने रिटायरमेंट की आयु बढ़ाने, बकाया भुगतान के साथ साथ एनएचएम के तहत प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए केंद्र के साथ बातचीत करने की मांगों पर विचार करने का आश्वासन दिया है। दोस्तों, ये आशा कार्यकर्ता से रिलेटेड ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी और आशा कार्यकर्ता ने जिस तरह अपना आंदोलन बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से चलाया और आक्रामकता भी दिखाई वक्त वक्त पे, तो उनको मैं सलाम करता हूँ, क्योंकि उनकी जो भी मांग पूरी हुई है, मैं उम्मीद करता हूँ सरकार से कि वो ज़मीन पे उतरे, सिर्फ ये नहीं कि हवा हवाई ही रह जाए उनकी मांग। तो बिहार सरकार से मेरी अच्छी उम्मीद भी है, क्योंकि ये आशा कार्यकर्ता समाज की वो महिला हैं जो गरीब परिवार से आती हैं और काफ़ी सेवा करती हैं समाज का, तो इनकी वो मांग पूरी की जाए दोस्तों। और मैं ख़ास तौर से अपने हॉस्पिटल जहाँ भी वो जाती हैं उनको इज्जत दी जाए, क्योंकि बहुत सारी आशा कार्यकर्ता का बहुत सारी शिकायतें थी कि मुझे कुर्सी पे नहीं बैठने दिया जाता है, जब भी मैं पेशेंट को लेकर जाती हूँ तो मुझे बाहर निकाल दिया जाता है। तो ऐसा उनके साथ न किया जाए बर्ताव। ये दोहरा चरित्र फिर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये समाज की वो महिला है दोस्तों जो अंतिम पंक्ति में खड़ी हुई हैं। जब तक ये प्रोग्रेस नहीं करेंगी हमारा समाज नहीं प्रोग्रेस करेगा। तो मैं सरकार से फिर से एक बार विनती करता हूं कि इनकी हर मांग को पूरी की जाए। दोस्तों, ये वीडियो कैसी रही कमेंट्स ज़रूर करें। हाँ, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अपना साथ मुझे देते रहें और प्यार देते रहें दोस्तों।